गर्मी का मौसम आ गया, वो भी यूएई की गर्मी आ, यानी कि आप जानते हैं डेजर्ट एरिया में कितनी गर्मी लगती है। तो अभी तो इंडिया में भी वही हाल है, चाहे गर्मी यहाँ पर हो या इंडिया में हो, गर्मी के बचने के लिए Hacks तो सभी जगह काम आते हैं। तो हाय फ्रेंड, केम छो, नमस्ते, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी गर्मी के बचने के लिए ऐसे Tips और ट्रिक्स जो आपको गर्मी से जो भी प्रॉब्लम रहती है ज़्यादातर वो हल करने में काफ़ी जो है हेल्प करेगा। तो आप अगर मेरी चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और इन Hacks में से जो भी आप Hacks अगर रेगुलरी बेस पर यूज़ करते हैं और इससे भी अच्छे आपके पास कोई भी Tips और ट्रिक हो तो प्लीज़ कमेंट कर कर बताना। तो ज़्यादा बातें नहीं करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला तो है अमूल का shrikhand. अभी तो यहाँ पर यानी कि दुबई में भी ये shrikhand मिलने लगा है। पहले क्या था कि हम नहीं आए थे तब ये नहीं मिलता था, तो अभी मैं घर पे ही shrikhand बना लेती हूँ। यहाँ पर मैंने एक बर्तन लिया है, ऊपर से सूती सा एक कपड़ा ले लिया, कॉटन का भी चलेगा। और ऊपर से मैंने जो थोड़ा खट्टा नहीं हो वैसा हमें दही लेना है और बस इसकी पोटली बनाकर हमें इसे जो है अपनी टेप पर इसे टांग देना है, जिससे कि एक्स्ट्रा जो भी वाटर हो वो नीचे निकल जाए और हमारा जो दही है वो थोड़ा गाढ़ा बन जाए। यहाँ पर मैं मैंगो shrikhand बनाऊंगी, तो मैंने दो टाइप के मैंगो यहाँ पर कट कर लिए, एक की मैं प्योरी बना दूंगी। अब मैं आप देख सकते हो कि सारा ही पानी हमारा जो है दही में से निकल गया है। अब मैं दही इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लूँगी और जो भी हमने थोड़े बहुत जो टुकड़े किए हैं मैंगो के, वो हम उसको ऊपर से डाल देंगे और आपको एक अच्छा सा रिफ्रेशिंग और कूल कूल सी रेसिपी आपके लिए एकदम ही तैयार है। आप इसे जो है पूरी के साथ, पराठे के साथ भी खा सकते हैं और अगर आपको थोड़ा स्वीट पसंद हो तो आप इसमें पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हो। और नेक्स्ट है कि, कि गर्मी में बहुत पानी की जो है हमें ज़रूरत पड़ती है, तो अगर आपको मेरी तरह पानी जो है पीना याद नहीं आता तो आप जगह जगह पानी भर के रख सकते हो। और अभी गर्मी के मौसम में ज़्यादातर क्या है कि दूध फट जाता है और कभी-कभी बच्चे छोटे हैं तो कभी पीते नहीं हैं, तो वैसे ही दूध कभी-कभी फट जाता है। तो कभी आपको लगे कि एक्सपायरी डेट आने वाली है, उससे पहले आप क्या करो कि उसमें से दही में से आप पनीर बना दो। यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया है, अब मैं इसको दूध को इसमें डाल दूंगी और जब तक उबाल आता है तब तक मैंने यहाँ पर नींबू निचोड़ दिया है, उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और जब हमारा दूध ऊपर आता है यानी कि उबाल आता है तब हम धीरे धीरे जो है नींबू के ड्रॉप्स इसमें गिराते जाएंगे और हिलाते जाएंगे और उस दौरान आपको जो है आपकी गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है, वरना आपका जो पनीर है वो थोड़ा टाइट बनेगा। अगर आप गैस की फ्लेम तुरंत ही ऑफ कर दोगे तो अच्छा सा बाजार जैसा सॉफ्ट आपका पनीर बनके रेडी हो जाएगा, जो आप कोई भी रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। पनीर की भुर्जी बनाना हो, पनीर का कोई भी पंजाबी सब्जी बनानी हो, पनीर के पराठे बनाने हो, उसमें यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से हमारा दूध का भी यूज़ हो गया और हमारा होममेड पनीर भी रेडी हो गया। तो अगर आप पनीर बनाते हो तो इस तरह से ध्यान रखो कि आपको पनीर अगर टांगना नहीं हो तो इस तरह से एक पोटली में भर के फिर नीचे थोड़ा स्पून वगैरह लगा के फिर आप जो हो एक प्लेट में लगा दो और ऊपर थोड़ा सा भारी बर्तन रख दो जिससे कि एक्सेस वाटर बाहर निकल आए और हमारा जो पनीर है वो एकदम अच्छे से बन जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा पनीर रेडी हो गया है और एकदम सॉफ्ट भी बना था। तो आप देख सकते हो आपको महंगे महंगे पनीर बाहर से लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे थोड़े ही टाइम में यानी कि 10 मिनट में आपको जितना भी पनीर बनाना हो एकदम ही बन जाता है। और हाँ, जब भी हमने पनीर बनाया था तो जो भी वाटर निकला था तो इसको बिल्कुल ना फेंके, इसमें से पूरी का पराठा का रोटी का डो बनाने में यूज़ करें, क्योंकि ये एकदम हेल्दी है। और इस summer के सीज़न में हम वाटरमेलन हो या स्वीट मेलन हो बहुत ही खाते हैं और ये बड़ी साइज़ का आता है तो हम बड़ी साइज़ का वाटरमेलन एक साथ खा नहीं सकते। तो क्या करो कि आप जो भी बचा है उसे जो है रैपर पेपर से रैप करके रखो, जिससे कि वो कभी बिगड़ेगा नहीं। और अगला है कि आपको मेरी तरह जो है मूंगफली बहुत ही पसंद हो और आप जानते हो मूंगफली थोड़ी गर्म होती है और ये गर्मी के सीज़न में और हम गर्माहट हमारे शरीर में बढ़ाना नहीं चाहते, तो आप क्या करो कि मूंगफली लो, उसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दो, उसमें पानी ऐड कर दो, उसको प्रेशर कुक कर दो और थोड़ा सा उसको बीच में से भी कट कर दो। तो आप देख सकते हो प्रेशर कुक होने के बाद हमारी मूंगफली एकदम बॉईल हो चुकी है। तो आप इस तरह से भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है और इससे आपकी शरीर में जो है इसकी गर्माहट भी नहीं आएगी। और आप इसके दाने को निकाल कर भी ऊपर से सोल्ट वगैरह डाल के खा सकते हैं। और नेक्स्ट एक है कि अगर फ्रूट्स बिगड़ जाते हैं तो उसी तरह हमारी वेजिटेबल्स भी बिगड़ जाते हैं गर्मी के सीज़न में। तो आप क्या कर सकते हो, मिर्च का इस तरह से डंठल निकाल के फिर आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर हो उसमें किचन टॉवेल अगर कॉटन का कपड़ा लगाकर फिर आप फ्रीज में रख सकते हो। ये मेरा पंद्रह दिन की मिर्च पड़ी हुई है, वैसे की वैसी ही है। उसी तरह से ये मेरा एक हर्ब्स है जो भी पंद्रह दिन से ही साथ में ही मैंने दोनों को किया था, वो भी वैसे का वैसा ही है। और आज मैं इस हरे धनिया का जो है उसको स्टोर करूँगी। तो मैं ऊपर के साइड को अलग कर दूँगी जिससे मैं चटनी बनाऊँगी, और नीचे की साइड के जो पत्ते हैं उससे अच्छे से वॉश करके फिर ड्राई करके कट करके फिर इसको स्टोर कर दूँगी। आप इसी मेथड से कोई भी हर्ब्स को आप स्टोर कर सकते हो और पंद्रह बीस दिन का तक ये वैसा का वैसा ही फ्रिज में पड़ा रहता है, चाहे करी पत्ता हो या पुदीना हो या ये हरा धनिया हो, कोई भी हर्ब्स हो उसे आप इसी तरह स्टोर कर सकते हो। और गर्मी से कारण बिगड़ जाता है तो उसका भी आप जो है उसका सॉल्यूशन ढूंढ सकते हो। तो ये मेरी मेथी है, आप देख सकते हो, और इससे मनी सेविंग भी काफ़ी हद तक होती है। और अगला हैक है कि गर्मी के सीज़न में बालकनी में जो हमारी प्लास्टिक की चीज़ें पड़ी रहती है, ये मेरा एक cloth ड्रायर है, आप देख सकते हो। तो मेरा पूरा ही स्टील का था, पर बीच बीच में इस तरह से जो है प्लास्टिक का जॉइंट लगा हुआ था, तो, तो आपने देखा मैंने हाथ लगाया तो भी टूट गया। तो अच्छे से मैंने उसको जॉइंट कर लिया था वायर से। तो मैं इसे अभी घर पे जो अंदर नहीं ले सकती क्योंकि वो फोल्ड नहीं हो रहा था। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि प्लास्टिक की जो भी चीज़ें हो वो घर के अंदर आप धूप आने से पहले ले लो। और अगर आपको गर्मी के मौसम में मिर्च खानी पसंद हो, आप छोड़ नहीं सकते या मिर्च के बिना रह नहीं सकते, तो आप इस तरह से मसाला मिर्च बनाकर देखो। ये राई के कुरिया दो टीस्पून मैंने लिए, एक टीस्पून मेथी का कुरिया इसमें डाला है, सौंफ डाली है, काली मिर्च डाली है। और अब मैं क्या करूँगी, उसको एक बर्तन में ले लूँगी। फिर इसमें हम हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे, सॉल्ट ऐड कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा नींबू छिटक देंगे। आपको जितना भी खट्टा रखना हो इस हिसाब से आप नींबू डाल सकते हो। और फिर मैं इसमें ऑयल डालूंगी जो मैंने पहले गरम कर दिया था, और फिर ठंडा होने के बाद हम इसमें डालेंगे। और फिर मैं मिर्च इसमें डालकर फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे। और एक एयर टाइट कंटेनर में या ग्लास की या प्लास्टिक की जार में भर के हम इसे जो है स्टोर कर देंगे। खाली ये मिर्च जब बनाओ तो दो घंटे आप बाहर रखो और दो तीन बार मिक्स करो और फिर आप जो है जार में भर के फ्रीज में रख दो। पंद्रह बीस दिन तक ये अच्छी सी कड़क ही रहती है।
और अगला है कि, कि जिस तरह से गर्मी का मौसम आता है तो हमें विंटर वाले सब कपड़े निकालने रहते हैं, तो इसी तरह मैंने बेडशीट मेरी ये बिछाई हुई है उनकी, तो मैं इसे भी निकाल दूंगी। और अच्छी सी प्रिंट वाली फ्लोरल प्रिंट मुझे बहुत ही पसंद है और कॉटन की बेडशीट हम बिछा देंगे जिससे कि लुक भी एकदम कूल आएगा और हमें गर्मी भी नहीं होगी और रिफ्रेशिंग फीलिंग आएगी। उसी तरह से हमने बेडशीट तो चेंज कर दी, अभी हमें कपड़े गर्मी के हिसाब से बदलने हैं। तो यहाँ पर जो भी मैंने विंटर के कपड़े थे वो रख दिए और जो भी मेरे summer के कपड़े थे यानी कि कॉटन बेस हो गया, थोड़ी सी खादी का, थोड़े सूती कपड़े और लाइट कलर के कपड़े मैंने निकाल दिए हैं, जो भी थोड़े बहुत थे वो। तो अभी बाहर जाने में मैं यही पहनना प्रेफर करूँगी। और नेक्स्ट हैक है वो मेरे ख्याल से बहुत ही यूज़फुल है। हमारा रेफ्रिजरेटर अगर स्मॉल हो और ज़्यादातर कभी-कभी ज़्यादा गेस्ट आ जाते हैं तो बर्फ़ कम पड़ जाती है, तो आप क्या करो, जब भी एक आइस ट्रे बन जाए बर्फ़ की तो आप इस तरह से ग्लास की जार में निकाल कर फिर भर के रख दो। तो क्या होगा कि एक्स्ट्रा आइस क्यूब भी आपके पास पड़ी रहेगी, तो कभी भी कितने भी गेस्ट आ जाए आपको कभी भी बर्फ़ की कमी नहीं होगी। तो ये था मेरा वीडियो। I hope के वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। उसी आशा के साथ मिलते हैं नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।